Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका UP Police Constable का एग्ज़ाम होने वाला है 23 अगस्त से 31 अगस्त, उसी के जनरल हिंदी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, UP Police Constable की एग्ज़ाम डेट घोषित कर दी गई है। 23 अगस्त से 31 अगस्त के बीच में एग्ज़ाम आयोजित किया जाएगा। आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 8 दिन शेष हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए जनरल हिंदी के कुल 75 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। अगर आप लोगों ने इन 75 क्वेश्चंस में 70 क्वेश्चंस के सही जवाब दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा जनरल हिंदी की जो आप लोगों की तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। तो खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चंस के आंसर देने का। 2 से 3 सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो पहला क्वेश्चन देखिएगा, यमुना का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? यमुना का पर्यायवाची शब्द होता है कालिंदी। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार आप लोग और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और यामिनी जो है ना, यामिनी किसका पर्यायवाची शब्द होता है? तो यामिनी, यामिनी जो है ना, ये रात्रि का पर्यायवाची शब्द होता है। भागीरथी ये गंगा का पर्यायवाची शब्द होता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, यमुना के अन्य पर्यायवाची शब्द क्या-क्या होते हैं? जैसे कि सूर्यतनया, सूर्यतनया ये यमुना का पर्यायवाची शब्द होता है। भानुजा हुआ, तरणी तनुजा हुआ, ये सभी शब्द ये यमुना के पर्यायवाची शब्द होते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द निशीथ का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तम जो है ना, ये निशीथ का पर्यायवाची शब्द नहीं है। देखिए तम जो है ना, ये अंधकार का पर्यायवाची शब्द है। निशीथ के पर्यायवाची शब्द होते हैं रात्रि हुआ, रजनी हुआ और निशा हुआ, ये सभी शब्द निशीथ के पर्यायवाची शब्द होते हैं। अच्छा, सूर्य का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? भास्वर, मार्तंड, प्रकाश, तेज। तो मार्तंड जो है ना, ये सूर्य का पर्यायवाची शब्द होता है। बल्कि सूर्य के अन्य पर्यायवाची शब्द होते हैं तरणी, आदित्य, दिवाकर, प्रभाकर, दिनकर, भास्कर, ये सभी शब्द सूर्य के पर्यायवाची शब्द होते हैं। ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अरविंद का पर्यायवाची शब्द नहीं है? मिलिंद, पंकज, जलज, अंबुज।
अरविंद का आशय कमल से होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए इसमें जो मिलिंद आप देख रहे हैं, मिलिंद, तो इसमें जो मिलिंद है ना, ये अरविंद का पर्यायवाची शब्द नहीं है। और अरविंद का अर्थ होता है कमल, तो पंकज हुआ जैसे कि जलज हुआ और अंबुज हुआ, ये सभी शब्द ये कमल के पर्यायवाची शब्द होते हैं, यानी कमल का अर्थ होता है अरविंद से, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अच्छा, पर्यायवाची शब्द का अर्थ क्या होता है? तो पर्यायवाची शब्द का अर्थ क्या होता है? तो पर्यायवाची शब्द का अर्थ होता है समानार्थी। क्या होता है? समानार्थी, यानी कि वे शब्द जिसके अर्थों में समानता हो पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। इन शब्दों को समानार्थी शब्द भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, यानी इसका उल्टा। प्राची का पर्यायवाची शब्द क्या होता है भाई? प्राचीन, प्रकृत, पूर्व, प्रज्ञा। प्राची का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो प्राचीन का पर्यायवाची शब्द होता है पूर्व। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि तरंग शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? पुष्कर, कूल, जलधि, उर्मी। तरंग शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो तरंग शब्द का पर्यायवाची शब्द होता है उर्मी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। जंगल शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? प्रमोद, विश्रांति, कांतार, दिव। जंगल शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जंगल शब्द का पर्यायवाची शब्द होता है कांतार। क्या होता है? कांतार। जंगल के अन्य पर्यायवाची शब्द होते हैं विपिन, जैसे कि विपिन हुआ, कानन हुआ, वन हुआ, कांतार हुआ, ये सभी शब्द जंगल के पर्यायवाची शब्द होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, क्रोध शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? संताप, अमरस, वैमनस्य, भीति। देखिए अमरस जो है ना, ये क्रोध का पर्यायवाची शब्द होता है, तो बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा मेरे प्यारे साथियों, बिजली शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो देखिए वितुंडा जो है ना, वितुंडा ये बिजली का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। बल्कि दामिनी हुआ, चंचला हुआ और तड़ित हुआ, ये बिजली के पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? प्रत्यक्ष शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? प्रत्यक्ष शब्द का विलोम शब्द क्या होता है?
तो प्रत्यक्ष का विलोम शब्द होता है मेरे प्यारे साथियों परोक्ष। ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, सामान्य शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? श्रेष्ठ, सर्वज्ञ, साधारण, विशिष्ट। सामान्य शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? सामान्य शब्द का विलोम शब्द होता है विशिष्ट। अच्छा, साधारण का विलोम शब्द क्या होता है? साधारण का होता है असाधारण। सर्वज्ञ का क्या होता है? सर्वज्ञ का विलोम शब्द होता है अज्ञ। अच्छा, श्रेष्ठ का विलोम शब्द क्या होता है? श्रेष्ठ का विलोम शब्द होता है निम्न। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अमर शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? अमर शब्द का विलोम शब्द, तो अमर शब्द का विलोम शब्द होता है मृत्यु। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखेगा, उपकार शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? उपकार शब्द का विलोम शब्द, उपकार शब्द का विलोम शब्द होता है अपकार। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी के सभी हैं, सारे के सारे पर आप टेन स्टार लगा सकते हैं, फाइव स्टार, टेन स्टार जो भी लगा सके लगा सकते हैं, क्योंकि आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। पर्यायवाची शब्द हो या विलोम शब्द हो, सभी कर लीजिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा मेरे प्यारे साथियों, तिमिर शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? आलोक, किरण, रंगीन, रंगहीन। तिमिर शब्द का विलोम शब्द होता है आलोक। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, उक्त शब्द का विलोम क्या होता है? अनुयुक्त, उपयुक्त, अनुपयुक्त या उपयुक्त। उक्त शब्द का विलोम शब्द होता है अन-, अनुयुक्त। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निर्दय शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? निर्दय शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं आप लोग उतनी प्रैक्टिस कर लीजिए। सिर्फ आठ दिन बचे हैं, आठ दिन में सिर्फ आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। पढ़ने का जो टाइम था छः महीने का, वो पहले ही खत्म हो चुका है। तो निर्दय शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? निर्दय शब्द का विलोम शब्द होता है सदय। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। उन्मीलन, उन्मीलन शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? उन्मीलन शब्द का विलोम शब्द क्या होगा?
तो उन्मीलन शब्द का विलोम शब्द होता है निमीलन। ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, उत्कर्ष शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? उत्कर्ष शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? तो उत्कर्ष शब्द का विलोम शब्द होता है अपकर्ष। क्या होता है? अपकर्ष। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, आविर्भाव शब्द का विलोम शब्द क्या होता है भाई? आविर्भाव शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? आविर्भाव शब्द का विलोम शब्द होता है तिरोभाव। क्या होता है? तिरोभाव। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। आप लोगों को ये पता है कि मैं आप लोगों को बीच बीच में ये क्यों बोलता था कि वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मैं इसलिए बोलता था कि आप लोगों का जो रिस्पॉन्स है, वीडियो लाइक की जो संख्या है वो कुछ खास देखने को नहीं मिल रही है। जहां पर अगर 2000 व्यूज़ पर लाइक की संख्या 500 क्रॉस हो जानी चाहिए, वहीं लाइक की संख्या मुश्किल से 100 से 150 आ रही थी। 100 से 150, 2000 व्यूज़ की मैं बात कर रहा हूँ, तो इतनी कम संख्या नहीं होनी चाहिए। तो जो लोग वीडियो को पूरा देख लेते हैं और वीडियो को लाइक नहीं करती हैं, बहुत ही ज़्यादा गंदी बात है। तो सभी बच्चों से हाथ जोड़कर गुजारिश है कि सभी बच्चे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करें और शेयर भी किया करें। अगला क्वेश्चन क्या है कि कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो यहाँ पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। आइंस्टीन के पास विलक्षण बुद्धि थी। इतना ही मैं आपको टाइम दे सकता हूँ, अगर ज़्यादा टाइम लेना तो आप वीडियो को रोक कर पढ़ सक-, पढ़ सकते हैं और आंसर दे सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो यहाँ पर आपको शु-, शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। शरत काल में चंद्रमा की शोभा देखने योग्य होती है। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो यहाँ पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। दही खट्टा, ये आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो यहाँ पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। सुरेश के लिए एक पत्र लिखना है। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, कौन सा वाक्य शुद्ध है? यहाँ पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं उतनी प्रैक्टिस कर लीजिए। पूरे के पूरे 75 प्रश्नों का टेस्ट है, पूरा टेस्ट लगाएगा, बीच से छोड़कर किसी भी बच्चे को नहीं जाना है। यह आंखों देखी घटना, ये आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वी। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा होगा? तो यहाँ पर आपको अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द की पहचान करनी है, सोच समझकर आंसर दीजिएगा। निश्चेष्ट, ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
अच्छा, निश्चेष्ट कैसे लिखा जाता है, देख लीजिए कैसे लिखा जाता है। देखिए निश्चेष्ट को जो लिखने का जो तरीका है ना वो ये रहा, मैं आपको बता रहा हूँ। निश्चेष्ट मतलब आधा षटकोण, अब आधा षटकोण जैसे कि आधा षटकोण निश्चेष्ट ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, निश्चेष्ट। अगला प्रश्न देखिएगा, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द की पहचान कर धोबिन कैसे लिखा जाता है? धोबिन की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? तो धोबिन को लिखने का जो तरीका है ना वो ये रहा, तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द की पहचान करनी भागीरथी कैसे लिखा जाता है? तो भागीरथी के लिखने का जो तरीका है ना वो ये रहा, तो भागीरथी ऐसे लिखा जाता है, तो बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। विरहिणी की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? विरहिणी कैसे लिखा जाता है? विरहिणी, ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहां पर देखिए आपको अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द की पहचान करनी है। अब देखिए अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपका ये भी हो जाएगा, ठीक है, और ये भी हो जाएगा, क्योंकि उज्जवल जो है ना ऐसे नहीं लिखा जाता है, उज्जवल, उज्जवल ऐसे लिखा जाता है। अब यहां पर जो प्रचलित है ये भी शुद्ध वर्तनी है, ये भी इसकी शुद्ध वर्तनी है, तो ये क्वेश्चन पूर्ण रूप से गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, जिसका इलाज ना हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? तो जिसका इलाज ना हो सके उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं असाध्य। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, जिसे जीता ना जा सके उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? अजय, अज्ञेय, अपराजय, दुर्जय। जिसे जीता ना जा सके, तो जिसे जीता ना जा सके उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं अजय। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, जिस स्त्री का पति जीवित है उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? पवित्रता, सदवा, विवाहिता, अनुरक्ता। जिस स्त्री का पति जीवित हो उसको क्या कहते हैं? तो जिस स्त्री का पति जीवित हो उसको कहते हैं सधवा। ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, जो क्षीण ना हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? जो क्षीण ना हो सके उसको क्या कहते हैं? तो जो क्षीण ना हो सके उसको कहते हैं अक्षय। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, बहुत अधिक बोलने वाला व्यक्ति इसको क्या कहते हैं? वक्ता, अधिवक्ता, प्रवक्ता या वाचाल। बहुत अधिक बोलने वाला, तो बहुत अधिक बोलने वाला इसको क्या कहते हैं? वाचाल कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
जिसके सिर पर चंद्र हो के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? इनके लिए ना कोई नियम होता है, जैसे विलोम शब्द हो गए, पर्यायवाची शब्द हो गए और अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हो गए। इनके लिए कोई ना कोई नियम होता है, ना कोई परिभाषा होती है, इन्हें आपको पढ़ना होता है और थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है और आंसर यूं निकल निकल आता है। जिसके सिर पर चंद्र हो उसको क्या कहते हैं? तो जिसके सिर पर चंद्र हो उसको हम कहते हैं चंद्रशेखर। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है? जिसके हृदय में ममता नहीं है के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? जिसके हृदय में ममता नहीं है, तो मेरे प्यारे साथियों जिसके हृदय में ममता नहीं है उसको हम क्या कहते हैं? निर्मम कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, तिलक लगाने में किस अन्न का उपयुक्त होता है? तिलक लगाने में किस अन्न का उपयुक्त होता है? तो तिलक लगाने में अक्षत, अक्षत इसको हम बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, धीरे धीरे का समास क्या होगा? धीरे धीरे में कौन सा समास है? द्वंद्व समास, अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास या द्विगु समास। अब हमारे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो लोग सोच रहे होंगे कि बीच में योजक चिन्ह लगा है तो यहाँ पर द्वंद्व समास हो जाएगा। देखिए यहाँ पर द्वंद्व समास नहीं होगा, यहाँ पर होगा अव्ययीभाव समास। जब आप इसका समास विग्रह करेंगे तो इसका समास विग्रह क्या होता है? धीरे के बाद भी धीरे, धीरे के बाद भी धीरे, यानी जिस समास का पहला पद पूर्व पद अव्यय तथा प्रधान हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेगा, आंख ना दीदा काड़े कसीदा, लोक तृतीय का अर्थ क्या होगा? बहुत निपुण होना बनना, साधन ना होने पर भी काम कर लेना, सर्वथा अयोग्य, डी योग्यता ना रहने पर भी काम करने की सेखी भरना। क्या आंसर होगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, योग्यता ना रहने पर भी काम करने की सेखी भरना। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, पंक्ति में कौन सा अलंकार होगा? अनुप्रास, यमक, श्लेष, रूपक। यमक अलंकार हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए यमक अलंकार को याद रखने के लिए जब एक शब्द प्रयोग दो बार होता है, जब एक शब्द का प्रयोग दो बार होता है और दोनों बार उसके अर्थ अलग अलग होते हैं तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है? यमक अलंकार होता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखेगा, बागेश्वरी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? कमला, शारदा, सुखदा, प्रेमदा। बागेश्वरी का पर्यायवाची शब्द क्या होता है?
तो बागेश्वरी का पर्यायवाची शब्द होता है शारदा। ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अवस्थित वाक्य खंडों से क्रमबद्ध वाक्य बनाइए और उचित क्रम चुनिए। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, कैसे वो भी जान लीजिए आप लोग। भारतीय शुरू से ही, भारतीय शुरू से ही आर्थिक और सामाजिक अन्याय को, आर्थिक और सामाजिक अन्याय को बिना हिंसक विरोध के, बिना हिंसक विरोध के भारतीय चले आए हैं सहते। तो इस प्रकार से जो है आप क्रमबद्ध तरीके से लगा सकते हैं। है कुछ भी नहीं क्वेश्चन में, थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। अगला प्रश्न देखिएगा, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती थी, इसमें कौन सा अलंकार होगा? अनुप्रास, श्लेष, यमक, अन्योक्ति। तो इसमें हो जाएगा यमक अलंकार। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इससे पहले मैंने आपको क्या बताया कि जब एक शब्द का प्रयोग दो बार होता है और दोनों बार उसके अर्थ अलग अलग होते हैं तब यह वहाँ पर यमक अलंकार होता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती, यानी कि तीन तीन बेर बेर खाती खाती, यानी दो बार इसका प्रयोग हुआ है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है? यानी विस्मय का स्थायी भाव शब्द क्या होता है? हास्य, शांत, अद्भुत, बीभत्स। तो विस्मय का स्थायी भाव शब्द होता है अद्भुत, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, स्थायी भावों की कुल संख्या कितनी होती है? तो स्थायी भावों की कुल संख्या होती है नौ, ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसमें देखिए हास्य का जो स्थायी भाव शब्द होता है, हास्य का स्थायी भाव क्या होगा? हास होगा, हास, हास बोलते हैं इसको ना, हास। शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? शांत रस का स्थायी भाव होता है निर्वेद। क्या होता है? निर्वेद होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यद्यपि मोहन धनी है तथापि बहुत दुखी है, इसमें कौन सा वाक्य होगा? यद्यपि मोहन धनी है तथापि बहुत दुखी है, तो यहाँ पर हो जाएगा मिश्र वाक्य। यानी यहाँ पर बोला क्या जा रहा है कि मोहन धनी भी है और दुखी भी है, यानी उसके पास धन भी है और दुखी भी है, तो यहाँ पर दोनों का मिश्रण हो गया, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा मिश्र वाक्य। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जिसके बराबर कोई ना हो उसको क्या कहते हैं? विलक्षण, अनुपम, असाधारण, लोकातीत। जिसके बराबर कोई ना हो उसको क्या कहते हैं? तो जिसके बराबर कोई ना हो उसको कहते हैं अनुपम। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
बंदर का तत्सम शब्द क्या होता है? यानी जो शब्द संस्कृत भाषा से लिए गए हों वो तत्सम शब्द कहलाते हैं। अब यहाँ पर बंदर का संस्कृत भाषा में अगर आप कन्वर्ट करेंगे तो बंदर का तत्सम शब्द क्या होता है? तो बंदर को अगर आप संस्कृत में क्या बोलेंगे? बंदर को वानर बोलते हैं, वानर। तो इसका वानर का, बंदर का तत्सम शब्द क्या हो जाएगा? वानर हो जाएगा। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। चरण कमल बंधु रघुराई में कौन सा अलंकार होगा? श्लेष अलंकार, उपमा, रूपक या रूपक अतिशयोक्ति। चरण कमल बंधु हरिराई में कौन सा अलंकार होगा? यहाँ पर हो जाएगा रूपक अलंकार, यानी सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए रूपक अलंकार को पहचानने का तरीका क्या है? वह रूपक अलंकार वह अलंकार होता है जिसमें उपमेय और उपमान के बीच कोई अंतर नहीं होता है, और जहां पर उपमेय और उपमान के बीच के अंतर को समाप्त करके उन्हें एक समान कर दिया जाता है वो रूपक अलंकार कहलाता है। ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तीन लोक से मथुरा न्यारी का अर्थ क्या होता है? अर्थ भी कह सकते हैं, मुहावरा भी कह सकते हैं, लोकतीर्थ भी कह सकते हैं। तीन लोक से मथुरा न्यारी, इसका अर्थ क्या होगा? तो तीन लोक से मथुरा न्यारी यानी कि सबसे निराला। ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा, मिथिलेश कुमारी किन्हें कहते हैं? राधा, सीता, सत्यभामा, द्रौपदी। मिथिलेश कुमारी किन्हें कहते हैं? तो मिथिलेश कुमारी जो है ना सीता जी को कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 5 स्टार लगा लीजिए। कामायनी, प्रिय प्रवास, साकेत, नीरजा। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा था? तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य था प्रिय प्रवास। ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अंत शब्द का समानार्थी शब्द पहचानिए। अंत का समानार्थी शब्द क्या होता है? अन्यथा, अतएव, परिणामत, अस्तु। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, परिणामत। वृक्षों से पत्ते झड़ते हैं में कौन सा कारक है? अब यहां से जो मेन कॉमन है वो तो है से। कर्ता ने कर्म को करण के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का के की अधिकरण में पर। अपादान से यानी अपादान से, कर्ता ने कर्म को करण के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से, तो अपादान से, अपादान से आ रहा है, अपादान से सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। और कारकों की कुल संख्या कितनी होती है? 8 होती है, यह भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विचार में एक प्रत्यय लगाने से बनने वाला शब्द क्या होगा? विचार में एक प्रत्यय लगाने से कौन सा शब्द बनेगा? वैचारिक शब्द बनेगा। क्या बनेगा? वैचारिक। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि बेचारिक, विचार, वैचारिक एक यानी लास्ट वाला शब्द जो होता है वो प्रत्यय होता है, वो स्टार्टिंग का जो शब्द होता है वो आपका उपसर्ग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, यहां पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है, सोच समझकर आंसर दीजिएगा सभी बच्चे। मेरा एक भाई और पांच बहनें हैं, ये आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा, तो सी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बुढ़ापा एक प्रकार का अभिशाप है, रेखांकित शब्द की संज्ञा क्या होगी? जातिवाचक, भाववाचक, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक। तो बुढ़ापा अगर आपके ऊपर आया है तो आप किसी से उसका भाव व्यक्त कर रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर वी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, बुढ़ापा में भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। अच्छा, मीनाक्षी का अर्थ क्या होता है? मोरनी, मछली की तरह गोल आंखों वाली, यमुना नदी, पूनम की चांदनी। मीनाक्षी का अर्थ क्या होता है? तो मेरे प्यारे साथियों, मीनाक्षी का अर्थ होता है मछली की तरह गोल आंखों वाली। ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सब संपन्नता का विलोम शब्द कौन सा होगा? आपत्ति, निर्धनता, आफत, विपत्ति। सपन, समन, संपन्नता का विलोम शब्द क्या होता है? निर्धनता। ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। मेरे प्यारे साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सा अज्ञानी का पर्यायवाची शब्द नहीं है? अज्ञ, विज्ञ, मूर्ख, अनभिज्ञ। अज्ञानी का पर्यायवाची शब्द क्या नहीं होगा? विज्ञ नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर वी जो है, क्योंकि अज्ञ, अज्ञ जो है इसका जो है विलोम शब्द होता है विज्ञ, लेकिन अज्ञानी का पर्यायवाची शब्द तो विज्ञ जो है ये अज्ञानी का पर्यायवाची शब्द नहीं होगा, तो वी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जैसा काम वैसा दाम में जैसा किस व्याकरणात्मक कोटि का है? विशेषण, विशेष, सर्वनाम, अव्यय। जैसा काम वैसा दाम में जैसा जो है ना ये विशेषण हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से कौन सा लुटेरा शब्द में प्रयुक्त हुआ है? लुटेरा, era, era, option number A correct हो, यानी कि लास्ट वाला जो शब्द होता है मैंने आपको बताया था कि प्रत्यय होता है और स्टार्टिंग का शब्द उपसर्ग होता है, इतना आपको ध्यान रखना। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सुगा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा निसंकोच शब्द में प्रयुक्त संस्कृत उपसर्ग है? निसंकोच शब्द में प्रयुक्त संस्कृत उपसर्ग क्या होगा? नी हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से कौन सा पीछे चलने वाला शब्द समूह हेतु एक शब्द है? पीछे चलने वाला शब्द, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं अनुगत। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से कौन सा आधि व्याधि शब्द युग्म में आदि का अर्थ है? मानसिक कष्ट, आधा पागलपन, अधक पारी जैसे रोग। आंसर की अगर मैं बात करूं तो मानसिक कष्ट, ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से कौन सा काटना का तत्सम शब्द होगा? यानी ऐसे शब्द जो संस्कृत भाषा से लिए गए हों वो तत्सम शब्द कहलाते हैं। काटना का तत्सम शब्द क्या होता है? संस्कृत, संस्कृत भाषा का शब्द कर्तन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, रुपए खाली स्थान है, रिक्त स्थान है तो शब्द चुनिए, यानी रुपए खनकते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। निशा का विशेषण रूप क्या होता है? निशाचर, निशित, निशांत, नश। निशा का विशेषण शब्द होता है मेरे प्यारे साथियों नैश। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, विशेषण वे शब्द होते हैं जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। ये शब्द वाक्य में संज्ञा के साथ लगकर संज्ञा की विशेषता बताते हैं, जैसे कायर हुआ, टेढ़ा मेढ़ा, एक दो, वीर पुरुष, गोरा, अच्छा बुरा, मीठा खट्टा आदि। ये सभी शब्द विशेषण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, आठ कनौजिया नौ चूल्हे लोक तृतीय का अर्थ क्या होगा? मस्त रहना, फांका करना, अलगाव की स्थिति, संपन्नता स्थिति। तो आंसर हो जाएगा अलगाव की स्थिति। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से कौन सा चक्रपाणि में प्रयुक्त समास है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, बहुप्रिय, कर्मधारय। चक्रपाणि, सी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जब किसी वाक्य में किसी प्रसिद्ध व्यक्ति या भगवान के नाम आ जाए तो वहां पर कौन सा समास होता है? बहुप्रिय समास होता है। देखिए इसको करने का तरीका एक ही है, पहले आप इसका समास विग्रह कर दीजिए चक्रपाणि का। तो चक्रपाणि का समास विग्रह होता है, चक्र है पाणी में जिसके, यानी कि विष्णु। तो मैंने आपको क्या बताया कि जब किसी वाक्य में किसी प्रसिद्ध व्यक्ति या भगवान के नाम आ जाएं तो वहां पर कौन सा समास होता है? बहुप्रिय समास होता है। ये बात मैं आपको कई बार बता चुका हूं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सा उच्छ्वास का संधि विच्छेद है? उच्छ्वास का संधि विच्छेद क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फाइव स्टार लगा लीजिए। उत्तधन श्वास, ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट हो जाए। अच्छा, उच्च श्वास में, उच्छ्वास में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? ये भी तो प्रश्न पेपर में पूछा जा सकता है। व्यंजन संधि हो जाएगी, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न क्या है कि इनमें से कौन संयुक्त व्यंजन नहीं है? संयुक्त व्यंजन नहीं है, छत्रज्ञा, ये संयुक्त व्यंजन हो जाएंगे छत्रज्ञा। लेकिन जो फा है ना, फा, ये संयुक्त व्यंजन नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो। देखिए फा जो है ना, फा, ये फा देख रहे हैं, ये आगत व्यंजन के अंतर्गत आ जाता है। एक होते हैं स्पर्श व्यंजन, तो स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत कौन-कौन से शब्द आ जाते हैं, यानी कि कौन कौन से व्यंजन आ जाते हैं। तो स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत ध्यानपूर्वक देखेगा, चा हुआ, छा से छाता हुआ, चा छा जा, टा से टमाटर और ठा से ठटेरा, इनको क्या कहते हैं? इनको कहते हैं स्पर्श व्यंजन। ठीक है, एक होता है ऊष्म व्यंजन, इस यहाँ से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है, अक्सर मैंने देखा है। शा हुआ, शा से शतकोण हुआ, सा हुआ और हा हुआ, इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें हम कहते हैं ऊष्म व्यंजन। क्या कहते हैं? ऊष्म व्यंजन। एक होता है अंतस्थ व्यंजन, तो अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत या हो गया, रा हो गया, ला हो गया और वा हो गया, इनको क्या कहते हैं? इनको हम कहते हैं अंतस्थ व्यंजन। और एक होते हैं संयुक्त व्यंजन, इसके बाद मैंने आपको बता दिया छत्रज्ञा। एक होते हैं आगत व्यंजन, तो आगत व्यंजन कौन कौन से होते हैं? जा से जहाज और फा से फल, ये होते हैं आगत व्यंजन। एक होते हैं अनुनासिक व्यंजन, कौन कौन से? डा से डलिया, या ड़ा खाली, ना से नल और मा से मछली, ये होते हैं अनुनासिक व्यंजन। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निधन कलंक का संधि विच्छेद क्या होगा? निधन कलंक यानी निष्कलंक, ऑप्शन नंबर डी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से कौन सा कर्मधार समास है? नील गगन, त्रिफला, पतझड़, गांव शहर। नील गगन में कर्मधार समास हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, नील गगन का समास विग्रह क्या होता है? नीला है जो गगन, इसका समास विग्रह होता है। लास्ट क्वेश्चन रहेगा आज का हमारा, निम्न में से कौन सा कौमुदी का पर्यायवाची शब्द है? कौमुदी का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? चांदनी, चंद्रहास, ज्योति या रोशनी। लास्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा आज का, चांदनी होता, तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे आपके जनरल हिंदी के कुल 75 क्वेश्चंस। अगर आप लोगों ने शुरू से लेके लास्ट तक वीडियो देखा होगा तो मैंने आपको एक एक प्रश्न बहुत ही अच्छे और बिल्कुल बारीक तरीके से समझाया है और मैंने अपना 100% देने की पूरी की पूरी कोशिश की ताकि आप लोगों के अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, तो अगर बा-, अब बारी आती वीडियो के लाइक करने की, तो मैंने देखा है कि आप लोग वीडियो को देखकर चले जाते हैं और वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ करके आप वीडियो को लाइक किया करें ज़्यादा से ज़्यादा, शेयर भी किया करें ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि आपका जो एक लाइक होता है, आपका एक लाइक हमें बहुत ही बहुत ही मोटिवेट करता है। आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। ठीक है, तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।